सदियों से ये देश सूरी की आराधना करता रहा है जिनकी अनुकंपा से आज ये धर्ती उर्जा रूपी सोना उगल रही है सौर उर्जा आज की नहीं बल्कि 21 सदी की उर्जा जरुपतों का एक बड़ा माध्यम होने वाला है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के ओजस्वी नित्रित्व में वर्ष 2030 तक 500 गीगवाट गयर जीवाश्म इंधन उत्पादन के महत्वा कांक्षी लक्ष को पूरा करने के लिए कईम योजनाय शुरू की है सरकार ने Green Energy Corridors की परिकल्पना की जिसमें सौर एवं पवन उर्जा संयंत्रों से प्राप्त बिजली का राष्ट्रिय ग्रिड से एकी करण संभव हुआ गुजरात और राजस्थान में 6000 मेगावाट नवी करणी उर्जा की निकासी के लिए भुज गुजरात से पंजाब के मोगा तक ट्रांस्मिशन सिस्टम की योजना बनाई गई भुज, बनासकाठा, चितोलगड, अजमेर और बीकानेर में पाँच नए सबस्टेशन स्थापित किये गए हैं राजस्थान में Renewable Energy Zone परियुजना के अंतरगत 1340 करोड रुपे की लागत से उपकेंद्र एवं बीकानेर से खेतड़ी और भिवाडी तक 400 केवी ट्रांस्मिशन लाइन का निर्मान किया गया है राजस्थान के बीकानेर में ही प्रदान मंत्री के स्वस्थ भारत सम्रिद्ध भारत संकल्प के तहट यहां के मेहनती श्रमिकों तथा उनके परिजनों को बेहतर स्वास्थ सुविधाईं प्रदान करने के लिए ESIC द्वारा बनाया गया है 30 बिस्तरों वाला अस्पताल यह अस्पताल भविश्य में 100 बिस्तरों में 99 योग्य है और इसमें आधुनिक चिकितसा सुविधाउं के साथ आयुष की सुविधाईं भी उपलब्ध होंगी इस अस्पताल के आने से आसपास के इलाकों के लाभार्थियों को मिलेंगी बेहतर स्वास्थ सुविधाईं और आज माननिये प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी इन परियोजनाओं को राश्ट्र को समर्पित कर रहे हैं